हम बात करते हैं, variation of cap M, यानि की molar conductivity का conductance के हिसाब से variation कैसे आता है, अब इसमें ना दो graph है, जो बहुत important है, strong electrolyte के लिए जो graph होता है, वो straight line होता है, strong electrolyte की खास बात ही होती है कि, क्योंकि वो strong है, उसके लिए alpha का value क्या होता है, basically 100%, तो strong electrolyte के लिए अगर आप cap M और C का graph बनाओगे, तो वो एक straight line आएगी है, एक straight line आएगी, ऐसा straight, ठीक है, लेकिन अगर आप weak electrolyte के लिए cap M और C का graph बनाओगे, तो experimentally वो graph आता है, hyperbola के जैसे, ऐसे, दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर यह total scene है, तो यहाँ पर variation को इस तरह से देख सकते हैं, अगर आप KCL जैसे strong electrolyte की बात करोगे, तो graph एकदम straight line मिलेगा, लेकिन अगर आप CS3CWH जैसे weak electrolyte की बात करोगे, तो आपका graph एकदम ऐसा होगा, कैसा hyperbola, यह graph भी ध्यान रखते हैं, तो weak electrolyte के लिए graph आता है, hyperbola के जैसा, strong electrolyte के लिए graph होता है, एकदम straight line, समझ मागे हैं, यह बहुत important है, graph किस-किस के बीच में बनाया जाता है, molar conductivity और concentration की root के बीच में बनाया जाता है, यह भी बहुत important है, the root of concentration, याद रखना है, फिरमत कहना बताया नहीं था, तो this is the root of concentration, ठीक है, अब आपको मज़ेगी बात बताता हूं, यहीं से आप, अब देखो, मज़ेगी बात क्या है, अगर आप माल लो, मेरी बात को ध्यान से सुनना, strong electrolyte के लिए cap M और C का value है, अब आप मेरी बात को ध्यान से सुनना, जो मैं बोलने ही कोशिश कर रहा हूं, अब जो concentration इस तरफ बढ़ रही है, तो बताओ, dilution किस तरफ बढ़ रहा है, इस तरफ मतलब, अगर मैं concentration को कम करूं, और dilution को भराऊं, तो आप देखो कि conductance की value, molar conductance की value increase होती है, यह graph से भी पता कर सकते हो, और common बात है, आप खुद ही देखो, cap m का formula क्या होता है, cap m का formula यह है, cap m का formula है, इस case में concentration को कम करूंगा, तो cap m की value increase होगी, खतम कहा नहीं, सबको समझ में आ गया, concentration कम करूंगा, cap m की value बढ़ेगी, dilution बढ़ाऊंगा, cap m की value बढ़ेगी, अब उस variation को ज़रा देखो, धीरे-धीरे जैसे-जैसे concentration को कम कर रहा हूं, या dilution बढ़ा रहा हूं, तो cap m की value increase हो रही है, ठीक है, एक मक्त ऐसा आएगा, जब यह न, y-axis को काटेगा, इस point पर, है न, यह तो पका काटेगा, इसको बोलता है, zero dilution point, या फिर, zero, sorry, zero concentration point, या फिर, infinity dilution point, इस time पे आप असानी से यहाँ पर cap m note का value निकाल सकते हो, cap m note क्या होता है, cap m note का मतलब होता है, molar conductance at zero concentration, क्योंकि यहाँ पर zero का मतलब क्या हुआ, कि यहाँ पर concentration zero हो गई, zero concentration काटेगा है नहीं काटके दिखाओ इन दैट किस आप को इस्तेमाल करते हैं कि भाईया चिंटा नोट फिकर नोट आपको कुछ नहीं करना आपको सुर्फ इतना करना है कि अगर आप मालो की वीक एलेक्ट्रोलाइट के लेलो अलग-अलग आयन के लिए CS3CW- के लिए अलग से लेलो दो डेटा आपको मिल जाएगा एकदम फरजी जीरो और इतना आसान कर सकते हो आप यहाँ पर किसी भी solution की alpha यानि की degree of dissociation निकल सकते हो आप किसी भी condition में कैपम लो उसी condition में आप किसी भी condition में कैपम को डिवाइड कर दो कैपम नौट से या कैपम इन्फानेट से बाइदवे कैपम नौट और कैपम इन्फानेट एक ही बात है घबराना नहीं है इससे अब आपको के सर कैसे कैपम नौट का मतलब होता है इन्फानेट का मतलब होता है इन्फानेट एल्यूजन पर मोलर कंड़क्टर इस बात है कि यह जीरो कॉंसेंटेशन का मतलब इन्फानेट एल्यूजन ही होता है समझ में आगे